बच्चों, welcome to bharatvarsh classes। कैसे हो बच्चा आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो प्यारे बच्चों, आज हम लोग कक्षा आठ Jcert गणित पाठ्य पुस्तक में प्रश्नावली आठ दशमलव एक के प्रश्नों को हल करेंगे। तो चलिए बच्चा स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न दे रखा है, हल करें। इसका पहला प्रश्न है x जोड़ तीन बराबर पाँच। पहले प्रश्न को समझ लेते हैं बच्चा, प्रश्न क्या कहता है। तो बच्चा हम देख सकते हैं कि यह एक समीकरण है। यहाँ पे समीकरण में जो x है बच्चा उसको बोलते हैं चर, और जो संख्या दे रखी है उसे बोलते हैं अचर। प्रश्न आपसे यह कहता है कि हम तीन में कितना जोड़ें कि पाँच आ जाए। क्या कह रहा है प्रश्न कि हम तीन में कितना जोड़ें, x के जगह में हम कौन सी संख्या रखें कि तीन को उसमें जोड़ने पर पाँच आ जाए। बस यही कह रहा है। तो आपको यहाँ पे चिन्हों को ध्यान रखना है बच्चा। यहाँ पे देखिए यह प्लस का तीन है, इस प्लस के तीन को हम उठा करके इधर लेके आएंगे, बराबर के इधर लेके आएंगे। हम यहाँ लिखेंगे x बराबर, पहले पाँच है तो पाँच लिख दीजिए, और इस प्लस के तीन को उठा करके इधर लेके आएंगे। तो जब भी यहाँ पे प्लस का चिन्ह इधर आता है तो यह चिन्ह बदल जाता है। यहाँ पे यदि चिन्ह प्लस का रहेगा तो बराबर के इधर आके माइनस का हो जाएगा। तो यहाँ पे प्लस का तीन है, बराबर के इधर लाएंगे तो माइनस का तीन हो जाएगा। ठीक है, अब हमें क्या करना है, पाँच में से तीन को घटा देना है। तो बताइए पाँच में से तीन घटाने पर कितना आएगा, पाँच में से तीन घटाने पर आएगा दो। तो हम तीन में दो को जोड़ें तो पाँच हो जाएगा। इस प्रकार से आपको उत्तर ज्ञात करना है। ठीक है, चलिए प्रश्न संख्या दो दे रखा है x जोड़ सात बराबर बारह। तो बताइए हम किसे उठा करके इधर लेके आएंगे, संख्या को। संख्या इसमें क्या है, सात है। सात के आगे कौन सा चिन्ह है, प्लस का। बताइए प्लस का सात इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस का सात हो जाएगा। तो x बराबर बारह, प्लस का सात इधर लाएंगे तो माइनस का सात होगा, तो बारह माइनस सात हो गया। बारह में से सात घटाएंगे तो कितना बचेगा, पाँच बचेगा। तो x का मान पाँच आ गया। ठीक है, तो पहले प्रश्न का उत्तर दो होगा, दूसरे प्रश्न का उत्तर पाँच होगा। प्रश्न संख्या तीन दे रखा है y जोड़ आठ बराबर छः। अब बताइए हम किसे उठा करके इधर लेके आएंगे, आठ को। आठ के आगे प्लस का चिन्ह है, इधर आएगा तो माइनस का चिन्ह होगा, तो y बराबर छः माइनस आठ होगा। अब यहाँ पे देखिए हमें छः में से आठ घटाना है।
घटाने में कई बच्चों को यहाँ दिक्कत होती है, वे बोलते हैं कि सर यहाँ पे छः तो छोटी संख्या है, हम छः में से आठ कैसे घटाएंगे? तो बच्चे आपको घबराना नहीं है, आप आठ में से छः घटा दीजिए। आठ में से छः घटाइएगा तो कितना बचेगा? दो बचेगा। अब इन दोनों में से बड़ा कौन है? आठ बड़ा है या छः बड़ा है? आठ बड़ा है। आठ के आगे माइनस का चिन्ह है तो दो के आगे माइनस का चिन्ह लगा दीजिए, यानी y का मान माइनस का दो होगा। प्रश्न संख्या चार दे रखा है x माइनस दो बराबर छः। तो इस माइनस के दो को उठा करके इधर लेके आएंगे तो यह प्लस का दो हो जाएगा। x बराबर छः प्लस दो। हम इस प्लस दो क्यों लिखें? क्योंकि इस माइनस को दो को उठा करके हम बराबर के इधर लेके आए हैं। छः और दो को जोड़ेंगे तो कितना होगा? छः और दो आठ, तो x का मान आठ होगा। आप यहाँ पे भी देख सकते हो कि आठ में से दो घटाएंगे तो छः आएगा। ठीक है। प्रश्न संख्या पांचवा दे रखा है बच्चों, z माइनस चार बराबर आठ। तो हम क्या करेंगे? Z का z लिखेंगे, z बराबर आठ, माइनस का चार है उसको उठा करके इधर लेके आएंगे तो प्लस का चार होगा। आठ और चार को जोड़िए, आठ और चार को जोड़िएगा तो बारह, z का मान बारह आ गया। प्रश्न संख्या छः को ध्यान से देखिए। यहाँ तक हमने प्रश्न संख्या पाँच तक हमने देखा कि इधर जो संख्याएं थी उसके आगे या तो प्लस था या माइनस। यदि प्लस का होता था तो इधर आके हम माइनस का कर देते थे, और यदि माइनस होता था तो इधर आके प्लस का हो जाता था। लेकिन प्रश्न संख्या छः में यहाँ पे किस प्रकार है सर? तो बच्चा यहाँ पे देखिए, यहाँ पे तीन एक्स है, यानी तीन गुना एक्स है, एक्स के साथ तीन गुना में है। अब इधर लेके आएंगे तो यह होगा भाग में, तो x बराबर क्या होगा? अट्ठारह बट्टे तीन। भाग के रूप में हम लोग इसे लिखते हैं बट्टा तीन। अब देखिए आप यहाँ पे तीन का पहाड़ा में अट्ठारह काट सकते हैं, तीन का पहाड़ा में अट्ठारह कट सकता है। कितनी बारी में आता है तीन का पहाड़ा में अठारह? छः बारी में, तो काट लेते हैं, तीन छः अठारह, एक्स का मान छः आ गया। ठीक है। प्रश्न संख्या सातवां दे रखा है, चार जेड बराबर चौबीस। बताइए चार जो है वो जेड के साथ किस रूप में है? गुना के रूप में है, यहाँ पे गुना है, चार गुना जेड इस प्रकार है। तो चार को हम उठा के इधर लेके आएंगे तो यह भागा में होगा, जेड बराबर चौबीस भागा चार। चार का पहाड़ा में काट लेते हैं चौबीस, चार छक चौबीस, तो जेड का मान आ गया छः। अब देखिए प्रश्न संख्या सात तक तो था यहाँ गुना में, अब यहाँ पे देखिए यहाँ पे जो संख्या है बच्चों यह भागा में है, x बटे दो, यानी जो दो है वो x के साथ भाग में है। हम जानते हैं भाग का उल्टा क्या होता है? गुना। तो हम क्या करेंगे, दो को इधर लेके जाएंगे और सात के साथ गुना में लिखेंगे, यानी x बराबर सात, दो इधर भाग में था इधर आएगा तो गुना होगा, गुना दो, सात गुने दो हो गया, तो सात दूनी चौदह, x का मान चौदह हो जाएगा। ठीक है।
प्रश्न संख्या नौवां दे रखा है पी बट्टे सात बराबर चार। यहाँ पे देखिए जो सात है वो इसके साथ गुना में है, इधर जाएगा तो फिर नहीं, पी जो यहाँ पे सात है वो भाग में है, ठीक है, पी बट्टे सात यानी भाग में इधर आएगा तो गुने में होगा, तो पी बराबर चौबीस गुना सात, चौबीस की गुना सात से कीजिएगा तो आएगा एक सौ अड़सठ, तो पी का मान एक सौ अड़सठ हो गया। प्रश्न संख्या दस में यहाँ पे देखिए आठ बराबर क्यू जोड़ आठ, तो यहाँ पे देखिए क्यू के साथ जो आठ है वो प्लस में है, तो हम इस आठ को उठा करके इधर लेके आएंगे, आठ नहीं होगा यहाँ पे, यहाँ पे तो ज़ीरो आएगा, लेकिन यहाँ आठ नहीं होगा, तीन है यहाँ पे, तीन, ठीक है। तो हम इस तीन को उठा करके इधर लेके आएंगे, इधर क्यू के साथ या प्लस में, इधर आएगा तो माइनस में, यानी आठ माइनस तीन बराबर क्यू, आठ में से तीन घटाएंगे तो पाँच, तो क्यू का मान पाँच में आएगा, क्यू का मान पाँच आएगा। प्रश्न संख्या ग्यारहवां दे रखा है दो एक्स माइनस एक बराबर तीन। अब यहाँ पे देखिए सबसे पहले यहाँ पे दो एक्स का दो एक्स लिखिए, ठीक है। अब पहले माइनस के एक को उठाकर इधर लेकर आएंगे, अब यहाँ पे माइनस का एक है, इधर आएगा तो प्लस का एक होगा, यानी तीन जोड़ एक आ गया, तो दो एक्स बराबर क्या आया, तीन और एक चार आ गया। अब यहाँ पे देखिए एक्स के साथ दो है, इस दो को भी उठा करके इधर लेके आएंगे, दो एक्स के साथ गुना में इधर आएगा तो होगा भाग में, एक्स बराबर चार बट्टे दो, दो का पहाड़ा में चार कट जाएगा, दो बार में दो दूनी चार, तो एक्स का मान आ गया दो। प्रश्न संख्या बारहवां दे रखा है तीन टी माइनस चार बराबर ग्यारह। देखिए ये दोनों प्रश्न एक जैसे हैं, बताइए हम पहले क्या करेंगे, पहले तीन टी का तीन टी लिखेंगे बराबर, अब इस माइनस के चार को इधर लेके आएंगे तो यह प्लस का चार होगा, ग्यारह जोड़ चार, तो तीन टी बराबर कितना आया, ग्यारह और चार पंद्रह। अब टी के साथ तीन भी है, तीन को भी इधर लेके आएंगे तो तीन इधर के साथ गुना में इधर आएगा तो होगा भागा में, टी बराबर पंद्रह भागा तीन, तीन का पहाड़ा में काट लेते हैं, पाँच बार में कटेगा पंद्रह, तीन पचे पंद्रह, तो टी का मान आ गया पाँच। प्रश्न संख्या तेरहवां दे रखा है दो वाई जोड़ तीन बराबर नौ। तो हम क्या करते हैं, पहले दो वाई का दो वाई लिखेंगे, इस प्लस के तीन को इधर लेके आएंगे तो माइनस का तीन होगा, नौ बराबर छः, दो वाई बराबर नौ माइनस तीन, ठीक है, माइनस का तीन हो गया, दो वाई का दो वाई, नौ में से तीन घटाएंगे तो बचेगा छः। अब इस वाई को भी इधर लेके आएंगे, वाई इधर, वाई नहीं, दो को इधर लेके आएंगे, दो इसके साथ गुना में है, इधर आएगा तो होगा बट्टे में, तो वाई बराबर छः बट्टा दो, दो का पहाड़ा में छः कट जाएगा, दो तिया छः, तो वाई का मान कितना आ गया, तीन आ गया। प्रश्न संख्या यहाँ पे चौदहवां दे रखा है ग्यारह जोड़ छः पी बराबर सात। तो सबसे पहले छः पी का छः पी लिखिए। अब यहाँ पे देखिए ग्यारह के आगे यहाँ पे कुछ नहीं है तो प्लस होता है, ग्यारह जो है वो प्लस का है, इधर लेके आएंगे तो होगा माइनस का, सात माइनस ग्यारह। अब यहाँ पे सात, ग्यारह में से सात घटाएंगे तो देखिए ग्यारह बड़ा है तो ग्यारह का आगे माइनस का चिन्ह है तो यहाँ पे माइनस का चार आएगा, ठीक है। अब छः को भी इधर लेके आएंगे तो इधर भागा में होगा माइनस चार बट्टा छः, दो का पाड़म कट जाएगा, माइनस दो बार में दो कटा, माइनस दो बार में चार कटा और छः कटेगा तीन बार में, तो माइनस दो बट्टे तीन यहाँ पे पी का मान हो जाएगा। प्रश्न संख्या पंद्रहवां दे रखा है तीन बट्टे सात जोड़ एक्स बराबर सत्रह बट्टा सात। तो यहाँ पे x का x लिखिए, इस प्लस के तीन बट्टे सात को उठाकर इधर लेके आएंगे तो होगा माइनस का तीन बट्टे सात, तो सत्रह बट्टे सात माइनस तीन बट्टे सात। अब यहाँ पे देखिए भिन्न का या घटाव, भिन्न का घटाव है, सात और सात का यहाँ पे लेंगे तो नीचे सात होगा और ऊपर आएगा सत्रह माइनस तीन, ठीक है। सत्रह में से तीन घटाइएगा तो आएगा चौदह और नीचे सात, सात का पाड़म कट जाएगा, सात दूनी चौदह, तो x का मान आ गया दो। अब इसे देखिए यहाँ पे है x माइनस तीन बटे दो बराबर सात बटे छः, यहाँ पे x लिखिए, माइनस के तीन बटे दो को इधर लेके जाएंगे तो प्लस का दो बट प्लस का तीन बटे दो होगा, तो यहाँ पे माइनस के तीन बट्टे दो को उधर के इधर लेके आएंगे तो होगा प्लस का तीन बट्टे दो, तो प्लस तीन बट्टे दो हो गया। अब यहाँ देखिए बच्चों, यहाँ पे है हमें सात बट्टे छः में से तीन बट्टे दो घटाना है। हम क्या करेंगे, पहले नीचे वाली संख्याओं का एलसीएम लेंगे, छः और दो का एलसीएम लेंगे तो होगा छः। अब देखिए छः का पहाड़ा में छः एक बार में आता है, एक को सात से गुना करेंगे तो सात, जोड़ है तो जोड़, दो का पहाड़ा में छः आता है तीन बार में, तीन को तीन से गुना करेंगे तो होगा नौ, ठीक है। सात और नौ को जोड़िएगा तो होगा सोलह और नीचे छः है तो छः, सोलह और छः दो का पहाड़ा से कट जाएगा, दो अठी सोलह, दो तिया छः, तो आठ बटे तीन यहाँ पे हमारा बिल्कुल सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या सत्रहवां दे रखा है बच्चों, दो एक्स माइनस एक बटे दो बराबर तीन। तो पहले दो एक्स का दो एक्स लिखिए, माइनस के एक बटे दो को उठाकर हम इधर लेके आएंगे तो प्लस का एक बटे दो होगा, तीन प्लस एक बटे दो। यहाँ पे आप देखिए बच्चों, यहाँ पे दो एक्स का दो एक्स लिखिए, यह एक मिश्रित भिन्न है। यहाँ पे क्या करना है, हमें मिश्रित भिन्न के रूप में हल करना है। पहले इन दोनों की गुना करेंगे, दो तिया छः और एक जोड़ देना है, दो तिया छः और एक सात, सात हो गया, नीचे में दो है तो दो लिख देंगे, सात बट्टे दो। अब यहाँ पे आया सात बट्टे दो, x के साथ दो गुना में है, इसको इधर लेके आएंगे तो होगा बट्टे में, यानी x बराबर सात, और यह जो है नौ, दो जो है नीचे में आएगा, दो गुना दो, तो ऊपर में सात का सात होगा और नीचे दो दूनी चार, सात बट्टे चार एक्स का मान होगा। प्रश्न संख्या अठारहवां दे रखा है, x बट्टा तीन जोड़ एक बराबर सात बट्टे पंद्रह। तो x बट्टा तीन का x बट्टा तीन लिखिए, अब इस प्लस के एक को इधर लेके आएंगे तो होगा माइनस का एक, तो साठ बट्टे पंद्रह माइनस एक, एक्स बट्टा तीन का एक्स बट्टा तीन लिखेंगे। अब यहाँ पे देखिए यह जो दे रखा है बच्चा, यह एक मिश्रित भिन्न है, इसे हम लोग हल करेंगे। पंद्रह की गुना एक से करेंगे तो पंद्रह होगा और सात में से पंद्रह को घटाएंगे तो यहाँ पे बचेगा माइनस का आठ, ठीक है। नीचे पंद्रह है तो पंद्रह होगा, माइनस आठ बट्टे पंद्रह, माइनस आठ कैसे आया सर? तो हमने क्या किया, पंद्रह की गुना एक से की पंद्रह हुआ और यहाँ पे सात में से पंद्रह घटाएंगे तो माइनस का आठ आएगा। अब इस तीन को उठा करके इधर लेके आएंगे, तीन यहाँ पे भागा में ही इधर आएगा तो होगा गुना में, तो एक्स बराबर माइनस आठ गुने तीन बट्टा पंद्रह, तीन का पहाड़ा में पंद्रह कट जाएगा पाँच बार में, तो माइनस आठ बट्टे पाँच यहाँ पे हमारा उत्तर हो जाएगा। प्रश्न संख्या उन्नीसवां दे रखा है बच्चा, एक्स बट्टा चार बराबर सात बट्टे आठ, तो एक्स का एक्स लिखिए, यह जो चार है इसके साथ भागा में इधर आएगा तो होगा गुना में सात बट्टे आठ। बताइए हम चार को ऊपर लिखेंगे या नीचे? इधर तो नीचे है, उधर ऊपर आ जाएगा तो सात के आठ सात आएगा, सात गुने चार, चार का पहाड़ा में आठ कट जाएगा दो बार में, तो सात बट्टे दो हमारा एक्स का मान हो जाएगा। प्रश्न संख्या बीसवां दे रखा है, तीन एक्स जोड़ दो बराबर पंद्रह। पहले इसको हल कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए बच्चों, यहाँ पे तीन बाहर है और एक्स जोड़ दो ब्रैकेट में है, तो यहाँ तीन की गुना एक्स से भी होगी, तीन की गुना दो से भी होगी। तीन की गुना एक से होगी तो तीन एक्स, जोड़ है तो जोड़, तीन की गुना दो से होगी तो छः बराबर पंद्रह। अब यह आ गया समीकरण अच्छा से। अब छः को इधर लेके आएंगे तो यह प्लस का इधर आएगा माइनस का, तीन एक्स बराबर पंद्रह माइनस छः, पंद्रह में से छः घटाएंगे तो आएगा नौ। अब एक्स के साथ तीन गुना में इधर आएगा तो बट्टे में नौ बट्टे तीन, तीन का पहाड़ा में नौ कट जाएगा तीन बार में, तो एक्स का मान आ गया तीन। तो बच्चों आशा करता हूँ कि आपको ये प्रश्न उत्तर समझ में आए होंगे। आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और भारतवर्ष Classes पर आप नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद बच्चों।